हेलो एवरिवन, वेल्गम बेग तो आवर चैनल आज हम भारत नहीं बल्कि पूरी दुनिया के सबसे सक्थिसाली रोकेट लॉंच्रों में से एक विना का रोकेट लॉंचर की बारे में बात करने जा रहे हैं विना का रोकेट लॉंचर का निर्माण आईए अगले तीन मिनिट में सबस्चते हैं कि पिना का रोकेट लॉंचर कैसे काम करता है और इसमें क्या खास है बिना आपका समय गवे जिले वीडियो स्फूरू करते हैं पिना का रोकेट लॉंचर के वर्किंग प्रोसेस को समझने से पहले इसकी हिस्टी पर एक मेज़र डालते हैं पिना का रोकेट लॉंचर को पहली बार उननी सो इठ्याण में पेस किया गया था और तब से आज तक इसमें कई एड़ास उदार किये गये हैं पिना का रोकेट लॉंचर का निव एडिशन जिसे पिना का मार्क टू के रूप में भी जाना जाता है इसकी सक्सेश्वल टेस्टिंग 2019 में की गई थी प्रेजेंट भई ये इनन आर्मी के साथ अपनी सेवा दे रहा है अब हम इसके वर्किंग प्रोसेस की बात करें तो पिना का रोकेट लॉंचर में थे ट्यूब होते हैं जिनमें परतेक ट्यूब को रोकेट से लोड किया जा सकता है इसकी इफेक्टिव रेंजिन 40 किलोमेटर है और इसे मोबाल लॉंचर या इस्टेटिक लॉंचर से भी लॉंच किया जा सकता है इस लॉंचर को टाटा 8 पर लगया जा सकता है जो इसे तेजी से चलने और अलग-अलग इलापों में काम करने में सक्षम बनाता है यह नागा रॉकेट लॉंचर की सबसे बड़ी खासित यह है कि यह जमाली सेकिन में पारा रॉकेट एक सार लॉंच कर सकता है इसी वज़े से यह लॉंचर दुनिया क सबसे शक्तिसाली रॉकेट लॉंच रॉंच रॉपे से एक है इनागा रॉकेट लॉंचर सिस्टम में यूज किया जाने वाले रॉकेट रॉकेट है और इससे कई परकार के वारेड में लगया जा सकता है इस सिस्टम को हाई एक्स्प्लोसिव फ्रेग्मेंडेशन और कमाले सेक्न में 12 मिसाइल एक साथ लॉंच की जा सकती है इस रॉकेट लॉंचर को कम्पूटर से गैड किया जाता है जो इसे एक्सेक्ट लॉकेशन पर अपने टार्गेट को हिट करने में मदद करता है यह लॉंचर कहीं एडवास सिस्टम से लेस है जिनमें जीपीएस और पाकिस्तान के एक टेर्रिस्ट ट्रेनिंग केम को पूरी तरह नश्ट कर दिया था कुल मिलाकर विन्दा का रॉकेट लॉंचर एक हाईली वर्सेटाइल और इफ्यक्टिव वेपन सिस्टम है जो इंडियन आर्मे कीप काफी हेल्प करता है तो दोस्तों यह दिया आपको य जान करी इंफॉर्मेटियो लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कर जैनलों को सब्सक्राइब जरूर रहे हैं मिलते हैं अंगली वीडियो में तब तक लिए जय हिंद जय बारत